हेलो एवरीवन, एक बार आप सबका फिर से स्वागत है Sahitya Jyoti चैनल में। आज हम लोग अशोक वाजपेयी जी द्वारा रचित वापसी कविता को पढ़ेंगे, इसकी व्याख्या को समझने का प्रयास करेंगे। कविता शुरू करने से पहले मैं आपको दो चार बातें बताना चाहती हूँ जिसे आप समझने का प्रयास करें, जिससे हमें इस कविता को पढ़ने में सहायता मिलेगी। सबसे पहली तो यह बात आप जान लें कि किसी भी कविता को पढ़ते समय उसकी केंद्रीय भावनाओं को समझना बहुत आवश्यक है। कवि अपनी उस कविता के माध्यम से हमें क्या संदेश देना चाहता है उसको जानना आवश्यक है। यदि आप उसे समझ पाते हैं तो आप कविता को बड़ी ही आसानी से समझ पाएंगे, परंतु यदि आप कविता के केंद्रीय भाव को नहीं समझ पाएंगे, यानी कि नहीं समझ पाते हैं, यानी कि कवि आपको उस कविता के माध्यम से क्या कहना चाहता है अगर आप उसे नहीं समझ पाएंगे तो आप कविता को नहीं समझ सकते। इसीलिए इस कविता को पढ़ते समय पहले मैं आपको कुछ संकेत दे देती हूँ जिससे आप थोड़ा सा इस बात को समझ पाएं इस कविता में कवि ने किस चीज़ पर बल दिया है। सबसे पहले तो ये जान लें कि अशोक वाजपेयी जी जो हैं उनकी कविता में हमें परंपराओं के प्रति गहरी आस्था देखने को मिलती है। समाज में जो परंपराएं लुप्त हो चुकी हैं उसको वो स्थापित करना चाहते हैं और इसके लिए वे कभी जो है वो हरियाली, कभी प्रकृति, कभी पक्षी आदि को माध्यम बना के प्रस्तुत करते हैं। यही चीज़ हमें इस कविता में भी देखने को मिलती है। आइए अब हम कविता की पंक्तियों को समझने का प्रयास करते हैं। तो देखिए, जब हम वापस आएंगे तो पहचाने ना जाएंगे, हो सकता है हम लौटे पक्षी की तरह और तुम्हारी बगिया के किसी नीम पर बसेरा करें। फिर जब तुम्हारे बरामदे के पंखे के ऊपर घोंसला बनाएं तो तुम ही हमें बार बार बरजो। तो यहाँ पर बगिया का अर्थ आप जानते हैं, बगिया का अर्थ होता है बाग या बगीचा या उपवन। बसेरा का अर्थ होता है निवास, यानी कि जहाँ हम रहते हैं। और बरामदा, बरामदा आप जानते हैं दहलीज जो होता है वह, या फिर जो जिसे हम गलियारा कहते हैं, ठीक है। और बरजो, बरजो शब्द का अर्थ होता है गुस्सा करना, ठीक है। तो आइए, इसमें परंपराएं कह रही हैं कि जब हम वापस आएंगे, वास्तव में होता क्या है कि जो परंपराएं होती हैं, प्राचीन परंपराएं होती हैं और जो स्थापित मूल्य होते हैं, जो वास्तविक मूल्य होते हैं, उनका जो है हमारे मानव जीवन में बहुत महत्व होता है और वो कभी भी लुप्त नहीं हो सकती। क्या होता है, समय के साथ उनका रूप बदल जाता है। जैसे जैसे सदियां बदलती जाती हैं, समय बदलते जाते हैं, उन परंपराओं के रूप बदल जाते हैं, परंतु बदले हुए रूप में भी वे परंपराएं जो हैं वो वापस आती हैं। हो सकता है कि उन परंपराओं के को हम पहचान ना सके क्योंकि उनका स्वरूप बदल चुका है, इसलिए वे नवीन रूप में आते हैं। इसी में आगे कवि बताते हैं हमें कि हो सकता है हम लौटे किस तरह, पक्षी की तरह। परंपराएं जो हैं हो सकता है वो पक्षी के रूप में वापस आएंगी, ठीक है। और संभव है कि हमारी ही बगिया में, हमारी ही बगिया के किसी नीम के पेड़ पर अपना घोंसला बनाए, ठीक है। जब तुम्हारे बरामदे के, इसके अलावा क्या कह रहे हैं कि और तुम्हारी बगिया के किसी नीम पर बसेरा करें। हो सकता है हमारे बगीचे के किसी नीम के पेड़ पर घोंसला बनाएंगी। यहाँ पर परंपराओं की तुलना जो है वो पक्षी से की गई है, ठीक है। कि हो सकता है, संभव हो कि जो प्राचीन परंपराएं हैं वो पक्षी के रूप में वापस आएं, और जिस तरह पक्षी जो होती है वो बगिया, हमारे बगीचे के नीम के पेड़ पर घोंसला बनाती हैं, उसी तरीके से परंपराएं भी हमारे जीवन में नए रूप में आए। ऐसा भी हो सकता है कि जो परंपराएं हैं वे हमारे घर के बरामदे में लगे पंखे के ऊपर ही अपना घोंसला बना लें, यानी हमारे काफ़ी करीब आ जाए, और यह संभव है कि हम उन्हें नहीं पहचान पाए और ना पहचानने के कारण जो है वो क्या करें, उन पर गुस्सा करें, ठीक है, उन पर अपना क्रोध दिखाएं। ये वाली पंक्ति जो कही गई है कि जब तुम्हारे बरामदे के पंखे के ऊपर घोंसला बनाएं तो तुम ही हमें बार बार बरजो, बरजो यानी गुस्सा करो। क्यों बार बार गुस्सा करो? क्योंकि संभवतः तुम हमें पहचान ना पाओ कि हम वही प्राचीन परंपराएं हैं, वही प्राचीन स्थापित मूल्य हैं जिसका तुम्हारे जीवन में बहुत अधिक महत्व है, तुम उन्हें पहचान ना पाओ तो हो सकता है कि तुम उन पे क्रोध करो या तुम उन्हें नकार दो, ठीक है। आगे की पंक्तियों को देखते हैं। देखिए मैंने बताया है, ध्यान रखिएगा कि वे प्रकृति के माध्यम से परंपराओं को स्थापित करना चाहते हैं। तो आगे वही बात कहते हैं कि या फिर थोड़ी सी बारिश के बाद तुम्हारे घर के सामने छा गई हरियाली की तरह वापस आए। किस तरह वापस आए? हरियाली की तरह वापस आए हम, जिससे राहत और सुख मिलेगा तुम्हें, पर तुम जान नहीं पाओगे कि उस हरियाली में हम छिटके हुए हैं। यहाँ छिटके शब्द का अर्थ होता है बिखरना या अलग होना। तो आगे क्या बताते हैं, कभी कभी आगे बताते हैं कि हो सकता है कि ये जो परंपराएं हैं वो विविध रूप, विविध रूप यानी अलग अलग तरह तरह के, ठीक है, विविध रूप यानी अलग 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 रूपों में। पहला रूप तो बताया कि पक्षी की तरह आएंगे, दूसरा रूप क्या बता रहे हैं कि हो सकता है हम तुम्हारे घर में जो है वो हरियाली की तरह आए।
तो हो सकता है कि हल्की बारिश से हमारे घरों के सामने जो हरियाली छा जाती है उसके रूप में ये परंपराएं वापस आएं। और आपने देखा है कि जब बारिश के बाद हरियाली छाती है तो क्या होता है, हमारा मन सुख चैन तृप्त हो जाता है, हमारा मन सुख चैन से तृप्त हो जाता है। तो अर्थात परंपराएं क्या होती हैं, हमारे जीवन में खुशियों का रूप लेकर आएंगी। तब हमारा हृदय जो है वो, हमारा दिल जो है, हमारा मन जो है वो खुशी एवं प्रसन्नता से भर उठेगा, खिल उठेगा। लेकिन क्योंकि हम उन परंपराओं को पहचान नहीं सकेंगे, पहचान नहीं पाएंगे, तो क्या होगा, हम उन्हें सही तरीके से जान नहीं पाएंगे। तो वे हरियाली की तरह आएंगी तो सही, हमारे खुशियों के बीच भी छिपी रहेंगी, लेकिन वे परंपराएं हमें दिख नहीं सकेंगी कि वे ही, ये वे ही प्राचीन परंपराएं हैं जो हमारे जीवन में काफी महत्व रखती हैं। आगे देखिए, अब किस रूप में आएंगी। अब हो सकता है हम पलास, हो सकता है हम आए पलास के पेड़ पर नई छाल की तरह, जिसे फूलों की रक्तिम चकाचौंध में तुम लक्ष्य भी नहीं कर पाओगे। हम रूप बदल कर आएंगे, तुम बिना रूप बदले भी बदल जाओगे। यहाँ पर रक्तिम शब्द का अर्थ है लाल रंग का, और लक्ष्य यानी चिन्हित करना या फिर पहचानना या देखना। तो अब आगे जो हमारी प्राचीन परंपराएं हैं, जो कि बहुत ही स्वस्थ परंपराएं हैं, यहाँ ध्यान रखिएगा, प्राचीन परंपराएं कहने का मतलब जीर्ण शीर्ण पुरातन परंपराओं की बात नहीं की जा रही है, यहाँ पर स्वस्थ परंपराओं की बात की जा रही है, जिससे मनुष्य का जीवन जो है वो देवतुल्य बनता है, आगे बढ़ता है, उन परंपराओं की बात की जा रही है। समाज में आधुनिकता आ जाने के कारण कई बार ये परंपराएं पीछे छूट गई हैं, इसीलिए इनके मूल्य को स्थापित करने के लिए कविता लिखी गई है, इनके महत्व को बताने के लिए कविता लिखी गई है। तो अब क्या कह रहे हैं कि अब किस रूप में ये परंपराएं आएंगी। हो सकता है कि ये परंपराएं पलाश के पेड़ पर नई छाल की तरह आएं। ये स्वस्थ परंपराएं, ये जो स्थापित मूल्य हैं, वे पलाश के पेड़ पर नई छाल के रूप में भी आ सकती हैं। लेकिन आगे क्या कह रहे हैं, जिसे फूलों की रक्तिम चकाचौंध में तुम लक्ष्य भी नहीं कर पाओगे। लेकिन ये संभव है कि पलाश के पेड़ पर लगे चटकीले लाल फूलों की चमक के बीच उस मध्यम छाल में मौजूद मूल्यों को हम पहचान ना पाए। यहाँ पर क्या कहा गया है, यहाँ पर कहा गया है कि कभी-कभी क्या होता है कि जो परंपराएं होती हैं, जो हमारे मूल्य होते हैं, वो हमारे जीवन में बड़े चुपके से प्रवेश कर जाते हैं। हमारे जीवन जो है वो, हमारा जीवन जो है वो बहुत ही आकर्षकों के बीच फंसा हुआ होता है, और उस आकर्षकों के बीच ये जो परंपराएं हैं वो सरल रूप में हमारे जीवन में प्रवेश करती हैं। ये जो लाइन कही गई है, इस लाइन को आप समझने का प्रयास करें कि हो सकता है हम आए पलाश के पेड़ पर नई छाल की तरह, जिसे फूलों की रक्तिम चकाचौंध में, हाँ, जिसे फूलों की रक्तिम चका, हाँ एक मिनट, जिसे फूलों की रक, फूलों की रक्तिम चकाचौंध में तुम लक्ष्य भी नहीं कर पाओगे। क्या कहा गया है? कहा गया है कि अब जो ये स्वस्थ परंपराएं हैं, जो स्थापित मूल्य हैं, संभवतः ये पलाश के पेड़ पर नई छाल के रूप में आए, लेकिन पलाश के पेड़ पर जो चटकीले फूल खिलते हैं, उसके जो रंग होते हैं, हो सकता है उसके आकर्षण के कारण तुम जो है वो छाल में छिपी जो परंपराएं हैं उसे पहचान ना सको। यहाँ किस ओर संकेत किया गया है? यहाँ संकेत किया गया है कि कभी-कभी क्या होता है, जो परंपराएं होती हैं, जो स्थापित मूल्य होते हैं, वो हमारे जीवन में बहुत चुपके से प्रवेश कर जाते हैं। हमारे जीवन में बहुत सारे आकर्षण होते हैं, उस आकर्षणों के बीच बहुत चुपके से, बहुत सरलता से वे प्रवेश कर जाते हैं, जिसके कारण हम क्या होता है उन्हें पहचान नहीं पाते हैं, हमें पता भी नहीं चलता कि वे हमारे जीवन में आ चुके हैं। फिर क्या कहते हैं कि तुम, हम रूप बदल कर आएंगे, तुम बिना रूप बदले भी बदल जाओगे। कवि के अनुसार समय के साथ जो पुरातन मूल्य हैं या जो स्वस्थ परंपराएं हैं, वे इस कदर बदलेंगी कि हम उन्हें पहचान भी नहीं पाएंगे, जान भी नहीं पाएंगे। लेकिन हमारा रूप भले ही ना बदले, यानी परंपराओं का रूप भले ही ना बदले बदले, हमारी सोच, हमारी दृष्टि और हमारे हाव भाव बदल जाएंगे। यहाँ पर कहा गया है कि हमारा रूप भले ही ना बदले, लेकिन हो सकता है हमारी जो सोच है, हमारी दृष्टि है, हमारा जो देखने का नजरिया है वो बदल जाए। इसीलिए जब परंपराएं आएंगी तो हम उन्हें पहचान नहीं पाएंगे, ठीक है। लेकिन परंपराओं का क्या है, वे केवल मात्र उनका रूप बदलेगा, ठीक है। आप इस आशा है कि आप इस पंक्ति को समझ पाए होंगे। ये जो तीन पंक्ति कही गई है कि हमारा रूप, हम रूप बदल कर आएंगे, तुम बिना रूप बदले भी बदल जाओगे। इसमें कहा गया है कि परंपराएं जो हैं वो रूप बदल कर आएंगी, इस तरह रूप बदल कर आएंगी, रूप बदल कर आएंगी कि हम उन्हें पहचान नहीं पाएंगे। और हमारे बारे में क्या बता रहे हैं, मनुष्य के बारे में क्या बता रहे हैं कि मनुष्य भले ही अपना रूप ना बदले, लेकिन उसके जो सोचने का तरीका है, जो उसकी दृष्टिकोण है, उसके हाव भाव हैं, वो बदल जाएंगे। उसके बदल जाने के कारण ही जो है परंपराओं को वो पहचान नहीं पाएंगे। परंपराओं का तो केवल मात्र रूप ही बदलेगा, बाद बाकी चीजें जो हैं वो सही रहेंगी, उनकी जो मूल्य हैं वो सही रहेंगे। आगे की पंक्तियों देखते हैं हम लोग। हालांकि हर बगिया, पक्षी, चिड़िया, हरियाली, फूल, पेड़ वही रहेंगे, हमारी पहचान हमेशा के लिए गडमड गडमड कर जाएगा। यह अंत जिसके बाद हम वापस आएंगे और पहचाने ना।
यहाँ पर गडमड गडमड का अर्थ है आपस में मिल जाना। तो यहाँ पर कवि क्या है, प्रकृति के माध्यम से चीजों को बता रहे हैं। कवि का विचार है कि जो समस्त प्रकृति है, जो समस्त प्राकृतिक तत्व है, कौन कौन सी, जैसे हमारा हमारी बगीचे, हमारे पक्षी, हरियाली, फूल, पेड़ हमेशा एक जैसे ही रहेंगे। उन्हीं के भीतर जीवन मूल्य और परंपराएं इस कदर एकाकार हो जाएंगी, इस तरह मिल जाएंगी कि हम चीज़ों को अलग नहीं कर पाएंगे। हमारे लिए चीज़ों को अलग कर पाना संभव ही नहीं होगा। परंतु इसके बावजूद भी जो है प्राचीन परंपराएं रहेंगी, आती रहेंगी, लेकिन हो सकता है कि हम उन्हें पहचान ना पाएं, क्योंकि हमारे सोचने का ढंग, हमारे नज़रिया में जो है वो परिवर्तन आ जाएगा। हम इसी कारण जो परंपराएं हैं जो केवल मात्र अपना रूप बदल कर आएंगी, बाद बाकी वे बिल्कुल उसी तरह रहेंगी, उनका जो वास्तविक मूल्य है वो उसी तरह बना रहेगा, परंतु हम उन्हें पहचान नहीं पाएंगे, हम उन्हें समझ नहीं पाएंगे। तो अगर आप इस कविता को पढ़ें तो आपको ये समझ में आएगा कि इस कविता के माध्यम से कवि ने परंपराओं को स्थापित करने का प्रयास बताया है कि समय के साथ जो है परंपराओं के रूप और स्वरूप तो बदल रहे हैं, परंतु उनका जो मूल्य है, उनका जो मानव जीवन में महत्व है वह अब भी बरकरार है। और समय के साथ चाहे हम कितने भी आधुनिक क्यों ना हो जाएं, ये जो परंपराएं हैं वे हमारे जीवन में हमेशा ही रहेंगी और इनका महत्व मानव जाति के जीवन में हमेशा ही बना रहेगा। तो आशा है कि आपको यह कविता समझ में आई होगी। यह कविता एक आधुनिक तौर की कविता है जिसमें संकेतों के माध्यम से मूल भाव को समझाने का प्रयास किया। तो आपको यह कविता जरूर समझ में आई होगी। यदि ना समझ में आई हो तो आप कमेंट में अपने डाउट्स को पूछ सकते हैं। अगर आपको कहीं कोई पंक्ति में असुविधा हो रही हो कि क्या कहा गया है तो आप पुनः जो है वो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं उसका उत्तर और उसे पुनः समझाने का प्रयास अवश्य करूंगी। तो इसी के साथ अब वीडियो को ख़त्म करती हूँ और अगर आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।